हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा Motorola z Play की चार्जिंग सप्लाई के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। तो ये हमारा चार्जिंग जैक है जो कि इसमें यहाँ से बी बस की सप्लाई जो कि फाइव वोल्ट होता है और यहाँ से हमें डाटा माइनस और डाटा प्लस की सप्लाई दी हुई है। तो यहाँ पे बी बस की सप्लाई में यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे कुछ कंपोनेंट लगे हैं, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो यहाँ तक आपको फाइव वोल्टेज चेक करना है और ये हमारा डाटा माइनस और डाटा प्लस की सप्लाई है जो ग्रीन और पीले कलर से हैं। तो हमारी ये जो बी बस की सप्लाई है दोस्तों यहाँ से सीधे निकल के यहाँ पे एक आईसी के इस पॉइंट पे और ये एक O B P I C है यहाँ पे आता है और ये सीधा यहाँ से निकल कर जो हमारा फाइव वोल्टेज कहाँ पे जा रहा है वो आपको मैं दिखाता हूँ। तो इस तरीक़ा से आपको चेकिंग करनी है। तो आप Motorola z Play लेके चार्जिंग सप्लाई बना लोगे तो ये हमारा पावर सप्लाई में जा रहा है सीधा सीधा हमारा फाइव वोल्ट एक कैपेसिटर के थ्रू। तो यहाँ तक आप फाइव वोल्टेज की चेकिंग कर सकते हैं दोस्तों। और इसके बाद मैं आपको डाटा माइनस और डाटा प्लस की सप्लाई के बारे में भी बता देता हूँ। तो ये हमारे डाटा प्लस और डाटा माइनस की सप्लाई है। तो यहाँ पे एक छोटी सी आईसी है और ये सप्लाई दो जगह बटी हुई है यहाँ से। तो ये दोनों सप्लाई अलग-अलग जा रही हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ वो सप्लाई कहाँ कहाँ जा रही हैं। तो जो हमारी एक सप्लाई वो कहाँ जा रही है वो आपको मैं चेक कराता हूँ अभी। तो ये जो सप्लाई हमारे सीधा इस पावर आईसी के अंदर भी है और ये सीपीयू के अंदर भी है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि एक सी सप्लाई सीपीयू के अंदर दोनों डाटा माइनस डाटा प्लस की और ये हमारे पावर आईसी के अंदर भी आई हुई है। तो इस तरीक़ा से हमारे ये चार्जिंग सेक्शन का इन सप्लाई है। और ये हमारा पीले कलर से है जो कि ये बीपीएच पावर की सप्लाई दोस्तों। यहाँ पे आप बीपीएच पावर वोल्टेज चेक कर सकते हैं। और ये रेड डार्क रेड में जो लाइन दी हुई है वो चार्जिंग का इन आउटपुट सप्लाई है जो कि 4.2 वोल्टेज आउटपुट होता है। तो यहाँ पे आप आउटपुट वोल्टेज चेक कर सकते हैं दोस्तों, जो कि हमारी बैटरी के चार्ज करने के लिए 4.2 वोल्टेज या 3.7 वोल्टेज आता है। तो आप ये सप्लाई यहाँ से सीधा निकलने के बाद यहाँ पे कनेक्टर के बगल में हमारे कुछ कंपोनेंट लगे हैं यहाँ पे, जो कि चार्जिंग बैटरी के प्लस की लाइन में। तो आप इनको चेक कर सकते हैं दोस्तों। और सीधा इसके बाद हमारा बैटरी कनेक्टर के प्लस पे हमारी जो सप्लाई है वो यहाँ पे आ जाती है। और इसके बाद हमारी जो ये सप्लाई दी हुई है यहाँ पे बैटरी की रीसेट लाइन, तो इसको मैं आपको चेक कराता हूँ जो रीसेट लाइन है वो कहाँ पे जा रही है। तो आप रीसेट लाइन को देख सकते हैं दोस्तों। हमारी जो रीसेट लाइन है वो यहाँ पे एक छोटी आईसी है, तो यहाँ तक हमारी रीसेट लाइन आई हुई है। तो आप इस लाइन को भी यहाँ तक चेक कर सकते हैं दोस्तों। और इसके बाद ये हमारा जो मोटोरोला का z Play, इसमें सप्लाई हमारी इस तरीक़ा से वर्क करती है। आप।